महाकाल शोभा यात्रा पर थूकने के आरोप में जिस 18 साल के अदनान मंसूरी के घर पर पुलिस ने बुल्डोजर चला दिया था और अदनान को जेल भेज दिया था, अब उसी अदनान को एक सौ इक्यावन दिन बाद जमानत मिल गई है और कोर्ट में गवाहों ने पलटी मार दी है। गवाहों ने जज के सामने ये बात कबूली है कि पुलिस के दबाव में उन लोगों ने बयान दिया था। ऐसे में क्या है पूरा मामला, इस वीडियो में बताएंगे। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं khabar adda और आपके साथ मैं हूं सुंबुल ईरम। अदनान मंसूरी पिछले एक सौ इक्यावन दिनों से जेल में बंद हैं। उस पर आरोप लगा था कि उसने महाकाल शोभा यात्रा पर थूका था। गवाहों ने पुलिस के सामने इस बात की गवाही दी थी कि उसने अदनान मंसूरी को शोभा यात्रा पर थूकते हुए देखा था, जिसके बाद पुलिस ने अदनान मंसूरी को गिरफ्तार कर लिया और उसके साथ ही देशभक्ति गानों के साथ अदनान के घर पर बुल्डोजर चला दिया गया। लेकिन अब वही गवाह कोर्ट में पलट गया है। जज के सामने गवाहों ने कहा है कि उसने पुलिस के दबाव में अदनान मंसूरी पर आरोप लगाया था, जबकि सच्चाई यह है कि उसने अदनान मंसूरी को थूकते हुए देखा ही नहीं था। जिसके बाद अब कोर्ट ने अदनान को एक सौ इक्यावन दिन बाद जमानत दे दी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अदनान दोषी नहीं है, लेकिन इसके बाद भी अदनान को जबरदस्ती दोषी साबित कर सजा दे दी गई। अदनान के घर पर बुल्डोजर चला दिया गया और जब अदनान का घर गिराने बुल्डोजर पहुंचा तो उसके साथ ढोल ताशे थे, देशभक्ति गाना बजाया जा रहा था और बिना किसी जुर्म के सिर्फ मुस्लिम नाम होने की वजह से अदनान के घर को मलबे में बदल दिया गया। पूरा समाज तमाशा देखता रहा, पुलिस का नंगा नाच होता रहा। लेकिन अब उसी अदनान मंसूरी के खिलाफ गवाही देने वाले लोगों ने जज के सामने यह कबूल किया है कि उसने पुलिस के दबाव में यह बयान दिया था, जबकि सच्चाई यह है कि अदनान मंसूरी ने ना ही किसी यात्रा पर थूका है और ना ही हमने उसे थूकते हुए देखा है। ऐसे में सवाल बेलगाम हो चुके बुल्डोजर पर है, क्या झूठी गवाही के जरिए बुल्डोजर चलवाने वाले अधिकारियों के घर पर बुल्डोजर चलाया जाएगा? क्या बेलगाम हो चुके अधिकारियों के पैसों से अदनान मंसूरी के घर को दोबारा बनवाया जाएगा? मुस्लिम नाम देखकर बुल्डोजर चलाने वाले अधिकारियों के घर पर बुल्डोजर कब चलेगा? कब इन अधिकारियों को उसके जुर्म की सजा मिलेगी? क्योंकि एक आम आदमी को घर बनाने में जिंदगियां गुजर जाती हैं, लेकिन मिनटों में उनके नजरों के सामने उसके घर को जमींदोज कर दिया जाता है। इस खबर को देखकर हमें बशीर बद्र की वो लाइनें याद आ रही हैं, लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। क्योंकि जब तक बेलगाम और सत्ता के तलवे चाटने वाले अधिकारियों के घर पर बुल्डोजर नहीं चलाया जाएगा, तब तक ऐसे ही बेगुनाहों के घर गिराए जाते रहेंगे, लोग तमाशा देखते रहेंगे। लेकिन इसका दर्द अदनान मंसूरी से पूछिए, जिसे उस जुर्म में एक सौ इक्यावन दिन जेल में रहना पड़ा, जो जुर्म उसने किया ही नहीं था। उस जुर्म में उसका घर गिरा दिया गया, जो जुर्म उसने किया ही नहीं।
तो पूरी वीडियो पर क्या सोच रहे हैं आप, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर कीजिए और अगर आपने अब तक हमारे चैनल khabar adda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।